नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 15 फरवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है पहली, हिमाचल प्रदेश सतारह फरवरी से खुलेंगे सभी शिक्षण संस्थान, लंगर परोसने पर अब पाबंदी नहीं, आदेश जारी। तो सतारह फरवरी से कोविड नियमों की पालना के साथ सभी शिक्षण संस्थान सामान्य शेड्यूल के तहत काम करना शुरू करेंगे। इस संबंध में मंगलवार को राज्य आपदा प्रबंधन प्रकोष्ठ की ओर से आदेश जो है जारी किए गए हैं। मंडी में हादसा, एलपीजी सिलेंडर में धमाके के बाद मकान में भड़की आग, दस लोग झुलके झुलसे। तो उत्तर प्रदेश के योगेश कुमार और राकेश कुमार रामनगर में जो है दो कमरों में किराए पर रहते थे। मंगलवार सुबह जब परिवार खाना खा रहा था तो गैस लीक होने से एलपीजी सिलेंडर में अचानक जोरदार धमाका हुआ और दोनों कमरों में आग लग गई। इस दोनों इससे जो है दोनों परिवार आग की चपेट में आ गए। हिमाचल धूप खिलने से तापमान में बढ़ोतरी, जाने 19 फरवरी तक का कैसा रहेगा मौसम। तो मौसम विभाग केंद्र शिमला ने एक दो उच्च पर्वतीय स्थानों को छोड़कर प्रदेश के अन्य भागों में सतारह फरवरी तक मौसम साफ रहने का जो है पूर्वानुमान जताया है। वहीं मौसम साफ रहने के चलते तापमान में बढ़ोतरी जो है दर्ज की गई है। महिला शक्ति परिवार की जिम्मेदारी उठाने के लिए खेतों में हल चलाती है कुल्लू की कंचन। तो कंचन दूसरी महिलाओं की प्रेरणा बन गई हैं। परिवार की जिम्मेदारी के साथ कंचन खेतीबाड़ी भी अकेले ही संभाल रही हैं। कंचन की सफलता का जब रिश्तेदार और ग्रामीणों को पता चला तो उन्होंने प्राकृतिक और रासायनिक खेती शुरू कर दी है। कुल्लू दारचा से ले सामरिक मार्ग को बहाल करने का काम शुरू। बीआरओ ने एक दिन में आठ किलोमीटर बर्फ जो है हटाई। तस्वीरें जो है आप देख सकते हैं। मनाली से लेह की दूरी करीब चार सौ सत्ताईस किलोमीटर है। बीआरओ को मनाली से सरचू तक बर्फ को हटाना है। इसकी दूरी करीब 230 किलोमीटर है। बीआरओ 150 किलोमीटर से बर्फ हटा चुका है, जबकि 80 किलोमीटर मार्ग को बहाल करना अभी शेष है। विरोध का नया तरीका, करुणामूलक संघ ने मंत्री को सद्बुद्धि देने के लिए हवन करवाया। तस्वीरें आप देख सकते हैं। प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार, मुख्य सलाहकार शशि पाल और मीडिया प्रभारी गगन कुमार ने बताया कि हवन विशेष तौर पर जल शक्ति महेंद्र मंत्री महेंद्र सिंह की सद्बुद्धि के लिए किया गया है।
एसओपी के तहत लगेंगी कक्षाएँ, स्कूल में नहीं होंगी प्रार्थना सभाएँ, खेलकूद की गतिविधियाँ। जो स्कूलों के जो है कमरे की क्षमता के अनुसार पचास फ़ीसदी विद्यार्थियों को ही एक कक्षा में बिठाया जाएगा, शेष विद्यार्थियों की क्लास दूसरे कमरे में लगाई जाएगी। कोरोना की मार साल 2021 में मात्र 4,832 विदेशी सैलानी ही आए हिमाचल। तो पिछले दो साल में देश भर में कोविड के कहर का असर हिमाचल प्रदेश के पर्यटन व्यवसाय पर भी पड़ा है। 2021 में प्रदेश की हसीन वादियाँ निहारने के लिए 4,832 विदेशी ही पर्यटक यहाँ पहुँचे हैं। कमेटी ने किया प्लांटों का दौरा, सीमेंट के दामों पर लगाम लगाने की तैयारी में हिमाचल सरकार। तो वर्तमान में राज्य सरकार का सीमेंट के दाम तय करने के लिए कोई नियंत्रण नहीं है। इसका फायदा उठाकर सीमेंट उद्योग मालिक बाहरी राज्यों से महँगा सीमेंट हिमाचल में बेच रहे हैं। आगे जो बताया आपके सामने न्यूज़, हिमाचल प्रदेश कैबिनेट एक अप्रैल से मंडी में शुरू होगा प्रदेश का दूसरा विश्वविद्यालय। तो शिमला स्थित हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय से संबंध सरकारी और निजी कॉलेजों की संख्या 400 से अधिक हो गई है। ऐसे में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के गृह जिला मंडी में अब क्लस्टर विश्वविद्यालय को अपग्रेड कर जो है राज्य विश्वविद्यालय जो है बनाया जा रहा है। लियोपोल्ड रामपुर के कराली गाँव में मिला घायल शावक, वन विभाग की टीम ने किया रेस्क्यू। तो रामपुर बुशहर से न्यूज़ है कि विकासखंड रामपुर के अंतर्गत आने वाले कराली गाँव के समीप तेंदुए के एक घायल शावक मिला है। स्थानीय लोगों ने तुरंत इसकी सूचना वन विभाग को दी, जिसके बाद विभाग की रैपिड रेस्क्यू टीम मौके के लिए रवाना हुई। ऊना के जो है पंडोगा बैरियर पर पुलिस ने हमीरपुर के तीन युवकों से पकड़ी तिरसठ दशमलव सोलह ग्राम हीरोइन। तो ऊना पुलिस ने नशे के खिलाफ जो है विशेष अभियान चलाकर नशा तस्करों की कमर जो है तोड़ दी है। पंडोगा बैरियर स्थित फॉरेस्ट चेक पोस्ट पर जो है पुलिस ने नाकाबंदी की दौरान जो है तिरसठ दशमलव सोलह ग्राम हीरोइन पकड़ने में जो है सफलता हासिल की है। मंडी शिवरात्रि अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव के लिए मुख्य मेहमान बड़ा देव कामरू नाग को जो है इनविटेशन। तो अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेले के मुख्य मेहमान बड़ा देव कामरू नाग को मंगलवार को निमंत्रण मिल गया है। जिला प्रशासन की ओर से मंगलवार को संबंधित कानगो मेहमान कानगो मोहन सिंह यादव ने परंपरा का निर्वहन करते हुए गुरु टिक्कम सिंह ठाकुर को निमंत्रण पत्र दे दिया है। नालागढ़ में ममता हुई शर्मसार, नाली में मिला सात माह का भ्रूण। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, नालागढ़ में मां की ममता को शर्मसार करने का मामला सामने आया है। यहाँ नालागढ़ के वार्ड नंबर सात में एमसी पार्क के नज़दीक जो है पानी की नाली में सात माह का भ्रूण मिला है। पति को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोप में पत्नी गिरफ्तार। चंबा से न्यूज़ है कि बनीखेत में एक दुकान द्वारा आत्महत्या करने के मामले में पुलिस ने आरोपी पत्नी को गिरफ्तार कर लिया है।
मंडी में पहली अप्रैल से काम करना आरंभ करेगा हिमाचल का दूसरा राज्य विश्वविद्यालय शिक्षा मंत्री। कुल्लू के वेद को मिली, मिला आर्मी अफसर के बाद अब तमिल फ़िल्म में पायलट का रोल। तस्वीर जो है आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज 15 फरवरी 2022 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।